देखिए प्रधानमंत्री मोदी ने तो ये भी कहा था कि जगन भुजबल करप्थ हैं, अजीत पवार करप्थ हैं, उन्होंने कहा था कि अशोक चफान करप्थ हैं, तो क्या हुआ? प्रधान मंत्री मोदी ने ये भी कहा था कि महंगाई कम करेंगे बहुत हुआ महंगाई पर अब की बार मोदी सरकार ये बोलके वो सत्ता में आये थे आज देश अब तक की सबसे जादा महंगाई से गुजर रहा है प्रधानमंत्री मोदी ने ये भी कहा था कि डॉलर के मुकाबले रुपया मजबूत होगा और आज रुपया डॉलर के मुकाबले बिल्कुल विक हो चुका है प्रधानमंत्री मोदी ने ये भी कहा था कि महिलाओं को सुरक्षा मिलेगी और हम सब ने देखा कि कैसे देश की आथलीट बेटियां न्याय खेलिए सडकों पर बैठी तो प्रधानमंत्री मोदी ने अगर 370 कहा है तो उनके कहने से क्या होगा ये तो जनता के हाथ में है और अभी लोग तंत्र है लोग तंत्र में जनता की चलती है किसी नेता के कहने से कुछ नहीं होता देखिए मैं अपना मानिय दिल्ली के मुख्य मंत्री अर्विन केजरी वालत को अपना चैलेंज देता हूँ कि वो दिल्ली में लोकसबा का चुनाव लड़कर दिखा है और मैं उनको चैलेंज देता हूँ मेरे सामने लड़कर दिखा है तो ये सारा सामने आ जाएगा कि क् तो कोई उनका जो चैरा था वो बेनकाब हो चुका है दिल्ली की जनता उनको पहचान चुकी है और वो जो है बहुत ही जल्दी जेल जाने वाले हैं इसलिए वो देश की जनता को गुम्रा कर रहे हैं ये बात बोलके कि हम उनकी सरकार गिराना चाहते हैं और फलाना फलाना वो जो भी बोल रहे हैं तो ये बिल्कुल एक देव बनियाद है और अर्वीन केजरीवाल भी समझते हैं कि एक बार फिर से मोधी जी पलहार मंत्री बनेंगे